आप सबको डा.रजनीरमण झा सह आचार्य संस्कृत विभाग राजकीय महारानी सुदर्शन कन्या महाविद्यालय बीकानेर का नमस्कार स्वीकार। आ, हमने अभिज्ञानशाकुन्तलम् के सातवें अंक में वहाँ तक पढ़ा था कि मारीचि जो हैं यानी कि कश्यप ऋषि वे आ, राजा को बताते हैं दुष्यंत को कि तुम शाप के कारण से शकुंतला को भूल गए थे, तो इस कारण से राजा भी जो है उस दर्द से मुक्त हो जाता है और शकुंतला भी यह समझ जाती है कि यह जानबूझकर मुझे नहीं भूले थे, शाप बस मुझे भूले थे। तो इस तरह से यहाँ तक हमने पढ़ाई की थी। तो उसके बाद मारीचः, मारीच कहते वत्से चरितार्थासि, वत्से मतलब शकु-, शकुंतला को कहते हैं कि बेटी तुम चरितार्था हो गई हो, यानी कि तुम, तुम्हारा कार्य पूरा हुआ, तुम कृतकृत्य हो गई हो, तुम, तुम्हारा कार्य संपन्न हुआ। सहधर्मचारिणं प्रति न त्वया मन्युः कार्यः, जो तुम्हारा सहधर्मी है यानी अब यानी यहाँ जो दुष्यंत है उनके प्रति मन्युः न कार्य, उनके, उनके प्रति जो है गुस्सा मत करना। मन्यु पश्य शापादसि प्रतिहता स्मृति रोध रुक्षे भर्तय भर्तर्य पेतमसि प्रभुता तवैव छाया न मूर्छति मलोपहत प्रसादे शुद्धे तो दर्पण तले सुलभावकाशा। क्या कह रहे हैं? शापात भर्तरी स्मृति रोध रुक्षे, शाप के कारण से क्या हुआ? शाप के कारण से जो याद में रुकावट आ जाने से शापात भर्तरी स्मृति रोध रुक्ष, शाप के कारण से जिसकी स्मृति में रोध आ गया था, रुकावट आ गई थी और इस कारण से जो वह रूखा हो गया तुम्हारे प्रति, ऐसे पति के होने पर अब क्या कहते हैं, अपेत तमसी, ऐसे पति के अपेत तमसी, उनके उनका अंधकार जो है, ज्ञान का अंधकार दूर हो गया, अपेत तमसी। तब एव प्रभुता, अब, अब इस पति पर तुम्हारी ही प्रभुता होगी, तुम्हारा ही प्रभुत्व होगा। जो पहले शाप के कारण से तुम्हारी स्मृति भूल गया था, उस कारण से रूखा हो गया था, वह अब अज्ञान से रहित हो गया है और इस कारण से तुम्हारी प्रभुता, तुम्हारा ही उस पर बल, तुम्हारा ही, तुम्हारी आज्ञा चलेगी, तुम्हारा ही जोर चलेगा, इसलिए तुम उसकी स्वामिनी हो जाओगी।
आगे कहते हैं, छाया मलोपहत प्रसादे न मूर्छति, शुद्धे तो सुलभावकाश। जो छाया है मलोपहित, मलोपहत प्रसादे न मूर्छति, जो मलोपहत मल से द्वारा ढका हुआ, मलोपहत मलोपहत प्रसादे न मूर्छति शुद्धे, जो मल से धूल आदि से उपहत, धूल आदि से जिसका जिसका नष्ट हो गया हो, क्या जिसका, जिसकी स्वच्छता, मल जब धूल जम जाती है ना दर्पण पर, तब दर्पण में दिखाई नहीं देता, तो मलोपहत प्रसादे, मल के द्वारा नष्ट कर दी गई है जिसकी प्रसादे स्वच्छता, ऐसे ऐसे दर्पण पर छाया न मूर्छति, छाया नहीं बनती, नहीं बनती है ना। जब मल जिस पर धूल पड़ी हो जिस दर्पण पर, उस पर प्रतिबिंब नहीं बनेगा तो छाया नहीं पड़ती। लेकिन दूसरी बात क्या कह रहे हैं, शुद्धे तो दर्पण तले, लेकिन दर्पण तल कांच, जो दर्पण का कांच यदि शुद्ध शुद्ध है तो क्या कहते हैं, शुद्धे तो दर्पण तले सुलभावकाशा, उस छाया को प्रतिबिंब को बनने का सुलभावकाशा, उसकी उसकी गुंजाइश अवकाश सुलभा मिल जाती है। जो छाया मल से भरे हुए दर्पण में पर, मल से भरे हुए दर्पण में अपने प्रतिबिंब जिसका नहीं बन सकता, वही प्रतिबिंब जब दर्पण स्वच्छ हो जाता है तो अनायास ही उस पे बनने लगता है, उसमें कोई प्रयास करने की जरूरत नहीं है। सुलभावकाशा, वहाँ उसके लिए अवकाश मिल जाता है, गुंजाइश मिल जाती है, वो प्रतिबिंब वहाँ बन जाता है जहाँ दर्पण स्वच्छ हो जाता है वहाँ। इसके तो यही बात है कि इसके दुष्यंत के हृदय में मल चढ़ गया था, अब वो मल आ, समाप्त हो गया है, तो तुम्हारा प्रतिबिंब जो है, तुम्हारी तुम्हारा स्थान जो है, तुम्हारी जो तुम तुम्हारा जो स्थान होना चाहिए वह दुष्यंत के हृदय में बन जाएगा। राजा यथा भगवान, आपने ठीक कहा, ऐसा ही होगा। मारीच वत्स कच्चिद मनिंदितस्त्वया विधिवत अस्माभिरनुष्ठित जातकर्मा पुत्र एष एष शाकुंतलेय। कि ये मारीची पुत्र बेटा, कश्यप ऋषि कहते हैं, तुमने शकुंतला से उत्पन्न इस बेटे का जिसका जातकर्म मैंने विधिपूर्वक स्वीकार विधिपूर्वक किया था, यह जो आ, पुत्र है सर्वदमन भरत जो है, यह शकुंतला ने, तुमसे शकुंतला ने इस पुत्र को जन्म दिया है। शकुंतला से उत्पन्न इस बेटे को तुमने स्वीकार तो कर लिया ना, इसका मैंने जात कर्म किया था, इसको स्वीकार तो कर लिया ना। तो पुत्र एष मा शाकुंतल राजा भगवान अत्र खलु में वंश प्रतिष्ठा। तो वो कहते हैं भगवान यहीं पर मेरे वंश की प्रतिष्ठा है। वंश की प्रतिष्ठा मतलब आ, मेरा कुल कुल की प्रतिष्ठा जो है वह तो इसी पर निर्भर करता है, करती है। यदि यह इसको नहीं स्वीकार करता हूँ तो मेरा तो कुल समाप्त हो जाएगा। तो इसलिए कुल की प्रतिष्ठा इस पर निर्भर करती है। आगे कहते हैं मारीच तथा भाव भाविनमेनम चक्रवर्तिनम अवगच्छतु भवान पश्य। तो इसको, इस चक्रवर्ती को जो आगे चलकर चक्रवर्ती सम्राट बनेगा, तथा भाविनम एनम चक्रवर्तिनम, चक्रवर्ती होने जा रहा है जो ये होएगा, इसको अवगच्छतु भवान, इसको स्वीकार कर लो, समझ लो कि यह चक्रवर्ती होने जा रहा है, इसको समझो इस चीज को, और पश्य देखो क्या हुआ। तो रथेनानुद्घात स्मित गतिना तीर्ण जलधि पुरा सप्तद्वीपां जयति वसुधाम अप्रतिमरथ इहायं सत्वानां प्रसव दमनात् सर्वदमनः पुनर्यास्यत्याख्यातां भरत इति लोकस्य भरणात्। क्या कह रहे हैं कि यह कैसा होगा? अप्रतिरथ, इसके सामने कोई प्रतिद्वंदी नहीं होगा। अप्रतिरथ अयम अनुद्घात स्तिमित गतिना रथेन। उसके बाद हिचकोलों से रहित होने से शांत चाल वाले रथ पर चढ़कर, अनुद्घात स्तिमित गतिना, उबड़ खाबड़ जमीन पर रथ चलता है तो हिचकोले खाता है, तो हिचकोलों से नहीं, अनुद्घात, अनुद्घात, अनुद्घात स्मित गतिना, स्मित गति, अनुद्घात जो इसकी गति होगी वो स्तिमित गति होगी, मतलब रुकी हुई गति वाल, मतलब शांत गति वाला रथ होगा इसका। क्यों? तो अनुद्घात, इसके हिचकोले नहीं होंगे इसमें। शांत चलने वाले रथ पर चढ़कर ये क्या करेगा? तो रथेन तीर्ण जलधि सप्त द्वीपान वसुधाम पुरा जयति। वो सारे समुद्रों को पार करेगा और सात द्वीपों वाली पृथ्वी को जीत लेगा। सात, यह ऐसे रथ पर सवार होएगा, होगा जिसमें हिचकोले नहीं होंगे, और यह उस पर चढ़कर क्या करेगा, उसको जीत लेगा, सातों द्वीपों वाली पृथ्वी को जीत लेगा। फिर क्या होगा? तो आगे कहते हैं कि इह अयम सत्वानाम प्रसव दमनात् सर्वदमनः पुनः, चूंकि यह सत्वों का, पशुओं को, जीव जंतुओं को बलपूर्वक दमन करता है उनका, मतलब उनको उनको पछाड़ देता है, परास्त करता है, तो इसलिए इसका नाम सर्वदमन हो जाएगा। और पुनः लोकस्य भरणात् भरत इति आख्याम यास्यति। और पुनः जब वह लोकों का, संसार का भरण पोषण करेगा, समाज का, तो भरत कहलाएगा। पहली बात क्या कही कि जो यह बालक है, अभी शिशु, ये शिशु नहीं बालक है जो, वह ऐसे रथ पर बैठकर विश्व विजय करेगा कि जो रथ हिचकोले नहीं खाती है, और ऐसे रथ पर बैठकर वह विश्व विजय करेगा। और दूसरी बात क्या कही कि वह सब समुद्रों को पार करेगा और सातों द्वीपों वाली पृथ्वी को जीतेगा। और चूंकि यहाँ यह प्रसव दमनात् मतलब बलपूर्वक दबा रहा है किसको, दूसरे जीवों को, दूसरे पशुओं को, तो इस कारण से इसका नाम सर्वदमन है। इस कारण से इसका नाम क्या है, सर्वदमन। और चूंकि यह संसार का भरण पोषण करेगा इसलिए इसका नाम भरत भी रहेगा, सर्वदमन भरत ऐसे इसका नाम होगा। राजा कहते हैं भगवताकृत संस्कारे सर्वम अस्मिन् वयम आशास्महे, कि जब आपने इसके संस्कार किए हैं, सोलह संस्कार वाली जो बात होती है, तो उसमें जातकर्म संस्कार बताया था ऋषि ने खुद, तो आप भगवान आपने ही इसका संस्कार कर दिया, तो अब क्या है कि सर्वम अस्मिन वयम आशामहे, वयम आशास्महे, कि सचमुच इसमें वे सारे गुण आ जाएंगे, ऐसी मेरी आशा है। तो अदिति अदिति कहती है भगवान अनया दुहित्री मनोरथ संपत्त्या कण्वी अपि तावत् विस्तारः क्रियताम दुहित्री वत्सला मेनके मेनके है वोपचरन्ति तिष्ठन्ति। अब अदिति कहती है कि पुत्री के संपन्न मनोरथ से विस्तार पूर्वक कर्ण को भी अवगत करा दे। भगवान अनया दुहित्री मनोरथ संपत्त्या, इस जो पुत्री का की का मनोरथ पूरा हुआ, यानी दुष्यंत से मिलन इसका पूरा हुआ, तो कण्वोपि तावत छुत विस्तार, और कण्व भी तब क्या है, कण्वोपि तावत छुत विस्तार कृताम, कर्ण ऋषि को भी यह समाचार देकर उनको आ, उनको यह जानकारी देनी चाहिए। क्या कि क्रियताम दुहितृवत्सला मेनके हयवोपचरन्ति तिष्ठति, और पुत्री के प्रति वत्सल मेनका यही सेवा करती हुई रह रही है। एक तो जो इसने जो इसका मिलन हो गया दुष्यंत से, उसको उसकी खबर भिजवा दीजिए कण्व ऋषि तक। और फिर आगे क्या कहता है कि पुत्री के प्रति वत्सल मेनका यही सेवा करती हुई रह रही है। पुत्री के प्रति मेनका जो है वह दुहितृ वत्सला मेनके है वो उपचरन्ति तिष्ठति, वह मेनका जो है पुत्री के प्रति वत्सल भाव से यही रह रही है। तो शकुंतला कहती है, आत्मगतम शकुंतला कहती है कि मनोरथ खलु में भणितो भगवत्या, कि यह मेरा मनोरथ है कि मैं आ, कि कण्व ऋषि को यह पता चल जाए। कण्व ऋषि कौन है? वही ऋषि जिन्होंने शकुंतला को पाला पोसा था। तो उनको यदि यह पता चल जाता है तो बड़ी खुशी की बात है, वे भी प्रसन्न हो जाएंगे कि शकुंतला को अपना पति मिल गया, आ, मतलब पति ने स्वीकार कर लिया उसको, और अब वह अंतःपुर की रानी बनने जा रही है। तो यह समाचार यदि कण्व ऋषि को भी पहुंचा दिया जाए तो आ, उत्तम रहे, ऐसा वह कह रही है अदिति। तो यहाँ तक हम ने पढ़ा। आगे कहते हैं शकुंतला, तो फिर शकुंतला कहती है कि आहा मेरे मन की बात कर दी, मनो मनोर्थ खलु में प्रणीतो भगवत्या। देवी अदिति ने क्या किया कि मेरे मन की बात कह दी, ऐसा वो कहती है। मन की बात क्यों? क्योंकि वो उसको लगता है कि कण्व ऋषि को मेरे बारे में सूचना जानी चाहिए, अन्यथा वो दुखी होंगे, तो इसलिए उसने ऐसा कहा। तो आज इतना ही, शेष हम आगे देखेंगे। धन्यवाद।